नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए बम्पर भर्ती निकल के आई है डाक विभाग में mts भर्ती। सैंतीस हजार पाँच सौ उनसठ पदों पर ये बम्पर भर्ती होने वाली है। दोस्तों क्या योग्यताएं रहेगी, कितनी कितनी पोस्टें हैं हर राज्य में, सब कुछ वीडियो में जानने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं post office multitasking staff MTS, यानी अब की बार जो पोस्ट ऑफिस की भर्ती है उसको mts कंडक्ट करवा रहा है। टोटल पोस्ट की बात करते हैं तो दोस्तों आपकी ये सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों पर बम्पर भर्ती होने जा रही है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि कौन से राज्य से कितनी कितनी वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों यदि आप आंध्र प्रदेश से हैं तो आपके लिए ग्यारह सौ छियासठ पद निकाले गए। वहीं असम से सैंतालीस सौ सॉरी सात सौ सैंतालीस, चंडीगढ़ से तीन सौ छियालीस, दिल्ली से छब्बीस सौ सड़सठ, वहीं गुजरात से पच्चीस सौ तीस, हरियाणा से आठ सौ अठारह, हिमाचल प्रदेश से तीन सौ अड़तीस, जम्मू कश्मीर से चार सौ एक और झारखंड से छह सौ पद, कर्नाटक से सत्रह सौ चौवन, बिहार से उन्नीस सौ छप्पन, केरल से बारह सौ अड़सठ, एम एमपी से बारह सौ अड़सठ, वहीं महाराष्ट्र से चौवन सौ अठहत्तर पद निकाले गए हैं। दोस्तों आगे हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट सर्किल से तीन सौ अट्ठावन पद, ओडिशा से आठ सौ इक्यासी पद, पंजाब से ग्यारह सौ अठहत्तर पद, तमिलनाडु से तैंतीस सौ सोलह पद और तेलंगाना से आठ सौ अठहत्तर पद। वहीं उत्तराखंड की बात करते हैं तो तीन सौ उनतालीस पद और यूपी से उनतालीस सौ ग्यारह पद निकाले गए। वहीं पश्चिम बंगाल से सैंतीस सौ चवालीस पद और राजस्थान से तीन सौ तेरह सौ छत्तीस पद निकाले गए। टोटल जो पोस्ट हैं, कुल पोस्ट है वो है दोस्तों आपकी सैंतीस हजार तीन सौ सैंतीस हजार पाँच सौ उनतालीस पदों पर ये भर्ती कराई जा रही है। दोस्तों अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, किसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगेगी। तो दोस्तों आपको दसवीं पास होना जरूरी है। आपने यदि कोई भी बोर्ड से आपने यदि दसवीं पास किया तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। आपकी एज मांगी जाएगी अठारह से और चालीस वर्ष। एससी और एसटी को पाँच वर्ष की छूट, वहीं ओबीसी और जनरल को तीन वर्ष की छूट। और अप्लाई कौन-कौन कर सकता है? ऑल इंडिया कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। यदि आप राजस्थान के निवासी और पंजाब से फॉर्म भरना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस फॉर्म को भर सकते हैं।
दोस्तों अब की बार इसमें एग्ज़ाम होने वाली है। एग्ज़ाम कौन लेगा? तो दोस्तों एसएससी इसमें एग्ज़ाम अब की बार लेने वाला है। वहीं एम इसमें जो सिलेबस आएगा math, reasoning, English, GK, GS and current affair भी आने वाला है। Department of vacancy post office exam, जो डिपार्टमेंटली वैकेंसी आएगी उसकी एग्ज़ाम पोस्ट ऑफिस ही कंडक्ट करवाएगी। अब दोस्तों आपके मन में एक क्वेश्चन आया होगा कि आपने डाटा कहाँ से लिया, तो दोस्तों आपको बता दें कि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन थोड़े दिन पहले आया था और इसका जो बिल्कुल जो फॉर्म की तिथि है वो एक या दो दिन में जारी कर दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो एक या दो दिन में जारी कर दिया जाएगा। ये खुद विभाग ने इनकी विज्ञप्ति हर विभाग को भेजी है कि इतने पद इस राज्य में होंगे, इतने पद इस राज्य में होंगे, क्योंकि आपको बता दें पंद्रह अक्टूबर तक आपके फॉर्म की स्टार्टिंग डेट शुरू हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपके पंद्रह अक्टूबर तक आपके फॉर्म में चालू हो जाएंगे, क्योंकि अब की बार एसएससी एग्जाम लेगा। ये कोई मेरिट बेस वैकेंसी नहीं है, इसमें एग्जाम लगेगी और सिलेबस में math, reasoning, GK, GS and current affair आने वाला है। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब अवश्य करें। नेम है मनमोहन रीजनिंग और बेल आइकन को भी प्रेस अवश्य करें। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप इन नंबरों पर हमारे पे कॉल कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप पल पल की अपडेट लेना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल से यहाँ पे जुड़ जाइए। नेम है मनमोहन रीजनिंग, आप यहाँ से भी स्कैन करके जुड़ सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ ऐसी ही अपडेट के साथ। यदि आपने कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप।